तो कैसे हो आप सब? I hope आप सभी की प्रिपरेशन बहुत ही अच्छी चल रही होगी। तो दोस्तों जो हमारे फेसबुक ग्रुप्स हैं, मैं पहले आपको दिखा दे रहा हूँ। जो हमारे फेसबुक ग्रुप्स हैं उसमें बहुत सारी क्वेरी आ रही थी कि किसी के पास नेवी का प्रीवियस ईयर पेपर तो प्लीज़ प्रोवाइड करवा दो। देख सकते हो दोस्तों ये मेरे ग्रुप्स हैं फेसबुक के, देखो यहाँ पर लिखा हुआ ग्रुप बाई आर्यन सिंह। तो ये मेरे फेसबुक ग्रुप्स हैं और आगे भी ये देखो ये सारे मेरे फेसबुक ग्रुप्स हैं दोस्तों। इसके अलावा मेरे पास और कई फेसबुक ग्रुप्स हैं। तो इन ग्रुप्स में काफ़ी सारी क्वेरी आ रही थी कि किसी के पास अगर नेवी का प्रीवियस ईयर पेपर हो तो प्लीज़ प्रोवाइड करवा दो। तो, तो दोस्तों मुझे लगा यार कि आप सभी को ये पेपर प्रोवाइड करवाना चाहिए, राइट। और आप में से जिसने भी मेरी वो वीडियो देखी होगी इंटरव्यू वाली, कि मतलब मैंने जिसमें बताया था कि मैंने कैसे एयरफोर्स का एग्ज़ाम क्वालिफाई किया था, उस एग्ज़ाम में मैंने आपसे बताया था कि मेरा एग्ज़ाम नेवी का तीन या चार फरवरी को था और ये पेपर उसी दिन का है। अगर आप में से आपके किसी दोस्त ने अगर पेपर दिया है नेवी का तीन फरवरी को morning shift का, तो आप उसी पेपर दिखा देना। दोस्तों एग्जैक्टली यही सारे क्वेश्चंस आए थे। हो सकता है थोड़े बहुत क्वेश्चन इधर उधर हो जाएँ, राइट, क्योंकि यार आप सभी को पता है कि चाहे नेवी हो एयरफोर्स हो, किसी में भी आपको पेपर प्रोवाइड नहीं करवाया जाता, सारे पे, सारे क्वेश्चन पेपर्स memory based होते हैं। तो ये सारे क्वेश्चंस मुझे याद थे, मैंने लिख रखे थे। तो और हो सकता है यार वीडियो थोड़ी सी लंबी हो जाएगी, क्योंकि यार इसमें आ, वीडियो आ, मतलब इस वीडियो में करीब पंद्रह प्लस क्वेश्चंस इंग्लिश के हैं और करीब ट्वेंटी प्लस क्वेश्चंस मैथ्स के हैं और करीब अलेवन क्वेश्चंस साइंस के हैं और करीब ट्वेंटी क्वेश्चंस जीके के हैं। तो इतने सारे क्वेश्चंस हैं दोस्तों, तो हो सकता है कि वीडियो थोड़ी सी लंबी हो जाए। तो आप वीडियो को कंप्लीट वॉच करना। बाकी आप मेरा टेलीग्राम ज्वाइन कर लो, वहाँ पर आपको सारी अपडेट मिल जाएगी, सारे इंपॉर्टेंट पीडीएफ भी आपको वहीं मिल जाएंगे। इसके अलावा अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप मेरे से Instagram पे कॉन्टैक्ट कर सकते हो। दोस्तों देखो फेसबुक में रिप्लाई नहीं कर पाता क्योंकि यार वैसे ही ग्रुप की वजह से इतने सारे मैसेज मेरे पास आते रहते हैं कि मैं फेसबुक पर किसी का रिप्लाई नहीं कर पाता हूँ, और Instagram पे सिर्फ वही मैसेज करता है जिसको वास्तव में कुछ काम होता है, राइट। तो आप मेरे से बात करना चाहते हो तो आप मेरे को Instagram पे डीएम कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में। तो चलिए सबसे पहले हम बात करेंगे जीके की, उसके बाद हम बात करेंगे मैथ्स की, फिर हम बात करेंगे इंग्लिश की और उसके बाद फिर हम बात करेंगे साइंस की। तो चलिए फिर चलते हैं सबसे पहले हम जीके वाले सेक्शन पे। आप देख सकते हो कितने सारे क्वेश्चंस हैं दोस्तों। ये रहा जीके वाला सेक्शन, थोड़ा सा इसे जूम आउट कर लेता हूँ। तो दोस्तों ये सारे क्वेश्चन एग्जैक्ट आपके एग्जाम में पूछे गए थे। तो I hope आप सभी को वीडियो पसंद आएगी। तो यार प्लीज़ लाइक और शेयर करना मत भूलना। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखो पहला क्वेश्चन था, प्लासी का युद्ध कब हुआ था? तो प्लासी का युद्ध हुआ था सत्रह सौ सत्तावन में। अगला क्वेश्चन है, विश्व डाक दिवस कब मनाया जाता है? इसका आंसर था नाइन अक्टूबर, ठीक है। अगला क्वेश्चन था, पहली बोलती फिल्म कौन सी है? तो दोस्तों इसमें और भी ऑप्शन थे। एक ऑप्शन था सत्यवादी राजा हरिश्चंद्र, तो मैं उसमें कंफ्यूज था। बाकी इसका राइट आंसर आलम आरा होगा और मैंने एग्जाम में यही टिक भी किया था, ठीक है। इसका राइट आंसर होगा आलम आरा। क्वेश्चन नंबर फोर है, तंजोर राज्य में कौन सा नृत्य मनाया जाता है, सॉरी कौन सा नृत्य होता है, मतलब कि लोक नृत्य, ऐसा कुछ पूछा गया था। और दोस्तों इस क्वेश्चन में मैं भी एग्जाम में कंफ्यूज था यार कि तंजोर राज्य क्या होता है, लेकिन जब मैंने गूगल किया तो मेरे को मिला भरतनाट्यम, इसका राइट आंसर था। इसके अलावा इसमें कथकली वगैरह और भी कई सारे ऑप्शंस थे, तो इसका भरतनाट्यम राइट आंसर होगा, ठीक है। तो इसका राइट आंसर भरतनाट्यम होगा।
अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन था माइकल जॉर्डन किस खेल से संबंधित है? इसका आंसर है बास्केटबॉल, ठीक है। माइकल जॉर्डन किस खेल से संबंधित है? अगला क्वेश्चन था उज्बेकिस्तान की राजधानी है, इसका आंसर था ताशकंद, ठीक है दोस्तों, इसका आंसर था ताशकंद। इसके अलावा एक और क्वेश्चन पूछा गया था कैपिटल और करेंसी से, उसमें शायद कुछ मसेरू या पेरू ऐसे कुछ किसी कंट्री की कैपिटल पूछी गई थी, तो मैंने उसे शायद स्किप कर दिया था। तो और मुझे पता नहीं कि मैंने वो क्वेश्चन क्यों नहीं लिखा, वो क्वेश्चन मुझे अच्छे से याद भी था, लेकिन अब मैंने इसमें इंक्लूड नहीं किया है, तो यार राइट। तो चलो आगे बढ़ते हैं। देखो अगला क्वेश्चन फुल फॉर्म से है, एच टी टी पी की फुल फॉर्म क्या होगी? तो एच टी टी पी की फुल फॉर्म होगी हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल। दोस्तों ये सारे एग्जैक्ट क्वेश्चंस एग्जाम में आए थे। अगला क्वेश्चन है एफ एम की फुल फॉर्म क्या होगी? तो दोस्तों एफ एम की फुल फॉर्म होती है फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन। अगला क्वेश्चन है सीडी की फुल फॉर्म क्या होगी? तो सीडी का फुल फॉर्म होता है कॉम्पैक्ट डिस्क। और अगला क्वेश्चन है सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? तो सबसे चमकीला ग्रह होता है शुक्र, ठीक है, सबसे चमकीला ग्रह शुक्र होता है। और यार जो लोग इंग्लिश वाले हो थोड़ा सा मैनेज कर लेना, क्योंकि यार मैं हिंदी मीडियम से पढ़ा हुआ हूँ, तो यार सारे क्वेश्चंस को इंग्लिश में याद रखना थोड़ा सा मेरे लिए क्रिटिकल था, ठीक है, तो थोड़ा सा आप मैनेज कर लेना। देखो अगला क्वेश्चन है वार एंड पीस, ये, ये एक बुक का नाम है, वार एंड पीस के ऑथर यानी कि लेखक कौन थे? तो दोस्तों इसमें ऑप्शंस में चार राइटर्स के नाम दिए हुए थे, तो एक राइटर का नाम कुछ लियो करके था, ठीक है, मतलब लियो के आगे भी कुछ और था, तो मुझे आगे वाला नाम नहीं याद है, तो इसका राइट आंसर लियो होगा, ठीक है, इसका राइट आंसर लियो था, मतलब कि लियो के आगे भी कुछ और था जो कि मुझे याद नहीं है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। देखो अगला क्वेश्चन भी जीके से है, वह कौन सी परत है जो पृथ्वी से उत्सर्जित किरणें को वापस पृथ्वी पर भेज देती है? और इसका राइट आंसर होगा आयन मंडल, ठीक है। इसमें एक ऑप्शन समताप मंडल भी था और ओजोन मंडल था, एक ऑप्शन और था, तो मैंने समताप मंडल टिक कर दिया था जो कि गलत है, जिसका राइट आंसर आयन मंडल होगा। देखो अगला क्वेश्चन काफ़ी आसान था, भारत की पहली महिला माउंट एवरेस्ट चढ़ने वाली कौन है? तो वो थी बछेंद्री पाल, और मैंने इसे भी राइट किया था। दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया था अपने इंटरव्यू वाले वीडियो में, यानी कि मैंने कैसे एयरफोर्स क्वालिफाई किया था, उसके लिंक डिस्क्रिप्शन में आप जाकर देख सकते हो। अभी देखो मैंने उसमें बताया था कि जो पेपर देकर मैं आया तो मैं काफ़ी खुश था, मुझे लगा इस बार मेरा सिलेक्शन हो जाएगा, क्योंकि यार जीके जिस तरीके से आया था मुझे कम से कम इसमें पंद्रह प्लस की उम्मीद थी, लेकिन यार मेरे स्कोर काफ़ी कम था। आप मेरा स्कोर जाकर देख सकते हो उस वीडियो में, मैंने उसमें अपना स्कोर भी दिखाया। तो यार देखो जीके काफ़ी आसान है और मुझे पता नहीं यार मेरे मार्क्स मतलब कटे कहाँ थे। अगर आगे बात करें, देखो अगला क्वेश्चन है, अरुण ने एक फोटो की तरफ इशारा करते हुए कहा ये मेरे दादा के इकलौते पुत्र की पुत्री है, तो अरुण का उस फोटो से रिश्ता क्या है? दोस्तों ये क्वेश्चन रीजनिंग के ब्लड रिलेशन से है और मैं इसके बाद आपको एक सेपरेट वीडियो बनाकर दे दूंगा कि मतलब कि जीके का मतलब फॉर्मेट क्या रहता है, मतलब कितने क्वेश्चंस कहाँ से आते हैं। और मैं आपको दावा करता हूँ, मैं जितना बोल दूंगा आप उतना पढ़ लोगे तो आपके जीके में पंद्रह प्लस बहुत ही आराम से हो जाएंगे, ठीक है। तो देखो देखो सो ये क्वेश्चन आपको खुद से सॉल्व करना पड़ेगा कि यार मतलब मेरे पास अभी टच पेन नहीं है, मैं हाथ से ही कर रहा हूँ काम। तो इसमें राइट आंसर होगा अरुण ने एक फ़ोटो की तरफ इशारा करते हुए कहा ये मेरे दादा के इकलौते पुत्र की पुत्री है। तो अरुण का रिश्ता क्या हुआ, यानी कि अरुण का उस फोटो से रिश्ता क्या, तो अरुण उसका भाई है, ठीक है, अरुण उस लड़की का भाई है, मतलब पुत्री का भाई है। देखो अगला क्वेश्चन भी रीजनिंग से है, यदि जल को ऊष्मा, ऊष्मा को वायु, वायु को मिट्टी, मिट्टी को जल कहा जाए तो मछली किस में तैरेगी? देखो दोस्तों सिंपल सी बात है, मछली पानी में तैरती है और पानी को हमें, जल को हम ऊष्मा कहते हैं, तो सिंपल सी बात है ऊष्मा में तैरेगी, राइट, मछली ऊष्मा में तैरेगी। और अगर आप सभी चाहते हो कि मैं एयरफोर्स का भी प्रीवियस ईयर पेपर अपलोड करूं तो यार देखो एयरफोर्स के एग्जैक्ट सारे क्वेश्चन मैंने लिख रखे हैं, मुझे अब भी अच्छे से याद हैं। तो अगर आप चाहते हो कि मैं एयरफोर्स का भी पेपर अपलोड करूं तो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में नीचे कमेंट करो, मैं उसमें सारे क्वेश्चंस आपको प्रोवाइड करवा दूंगा। उसमें सिर्फ पैसेज के चार क्वेश्चंस नहीं है, बाकी यार पी क्यू आर एस तक मैंने लिख रखे हैं, ठीक है। तो आपको सारे क्वेश्चन मिल जाएंगे, सत्तर में सत्तर क्वेश्चन एयरफोर्स के, अगर आप चाहते हो मैं उसे अपलोड कर दूंगा। देखो अगला क्वेश्चन भी था न्यूमेरिकल सीरीज थे, आ, एक पाँच चौदह तीस फिफ्टी फाइव नाइन्टी वन, ठीक है, one five fourteen thirty fifty five ninety one. इसके आगे आप बताना था कि ये यहाँ पर क्या आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर वन फोर्टी आएगा। अब देखो यार मैंने इसे मतलब तभी सॉल्व किया था एग्जाम हॉल में, तो मुझे अभी याद नहीं आ रहा मतलब कि ये मतलब इसका क्या पैटर्न है, आप इसे एक बार सॉल्व कर लेना। देखो अगला क्वेश्चन भी एक सीरीज सही था, जेड के बाद क्वेश्चन मार्क, फिर टी के बाद क्वेश्चन मार्क, फिर एक्स के बाद क्वेश्चन मार्क, यानी कि आपको बताना है कि इन क्वेश्चन मार्क वाली जगहों पर क्या आएगा। देखो दोस्तों ये जो क्वेश्चन ये देखो बिल्कुल एग्जैक्ट क्वेश्चन नहीं है, ठीक है, मतलब एग्जाम में क्वेश्चन ऐसा ही कुछ आया था, मेरे को एग्जैक्ट लेटर्स नहीं याद थे तो मैंने ऐसे लिख लिया था। देखो अगर आगे बात की जाए तो आगे भी एक क्वेश्चन रीजनिंग से ही है, ये कोडिंग डिकोडिंग से क्वेश्चन है। रिजल्ट को कुछ यहाँ पर लिखा हुआ था, यानी कि रिजल्ट को ये कहा जाता है तो इसको क्या कहा जाएगा। मतलब दोस्तों यहाँ पर कुछ कोड दिया हुआ था जो कि मुझे याद नहीं था, मतलब जब मैं घर आया तो इसलिए मैंने यहाँ पर नहीं लिखा है, ठीक है। तो इससे आपको क्वेश्चन का आइडिया लग जाएगा ना कि मतलब क्वेश्चन किस टाइप के आते हैं Navy के एग्जाम में। तो लिखा हुआ था कि रिजल्ट को कहा जाता है तो इसको क्या कहा जाएगा, ठीक है, मतलब ऐसे कोई सेंटेंस यहाँ पर था, उसको पूछा गया था कि इसको क्या बोला जाता है। दोस्तों ये क्वेश्चन आसान था और मैंने इसे सॉल्व कर लिया था। कोडिंग डिकोडिंग काफ़ी आसान टॉपिक है। अगर अगले दो क्वेश्चन की बात करें तो अगले दो क्वेश्चन रीजनिंग से फिगर के थे और आपको पता है यार कि फिगर मतलब सारे याद करना थोड़े मुश्किल है। तो दोस्तों देखो मुझे दो फिगर याद थे। देखो जो क्वेश्चन मतलब अगला क्वेश्चन था उसमें एक फिगर मतलब कुछ इस टाइप का था, एक त्रिभुज टाइप का और एक मतलब इसका शेप था, और अगला मतलब इसको ऐसे दिया था, मतलब इसे शायद 90 डिग्री पर रोटेट कर दिया गया। और दोस्तों इसके बाद फिर यहाँ पर भी एक डिब्बा में और कोई इमेज दी गई थी, बाकी अगले डिब्बे में बताना था कि कौन सी इमेज आएगी। तो मुझे अगली दो याद नहीं, इसलिए मैंने सिर्फ दो ही बनाया ताकि आपको आइडिया लग जाए कि कैसे क्वेश्चन आते हैं। और दोस्तों देखो अगला क्वेश्चन भी कुछ इसी टाइप का था कि मतलब ऐसे कुछ इमेज दी गई थी और आगे भी दो डिब्बे में कुछ इमेज दी गई थी। इसके बाद बताना था यहाँ जो डिब्बा आएगा इसमें कौन सी इमेज आएगी। तो मुझे दोस्तों मुझे वो भी मतलब इमेज नहीं याद है, इसलिए मैंने यहाँ पर इंक्लूड नहीं की है। तो ये रहे जीके के करीब ट्वेंटी क्वेश्चन। I hope आपको वीडियो पसंद आ रही होगी। तो चलिए अब बात करते हैं मैथ्स क्वेश्चन की, ठीक है। मैथ्स के करीब ट्वेंटी, ट्वेंटी फोर क्वेश्चन मैंने लिख रखे हैं। तो चलिए ये हम पहुंच गए मैथ्स में। दोस्तों आपको मैं एक बात बता दे रहा हूं कि मैथ्स का मैं आपको सॉल्यूशन नहीं दे पाऊँगा क्योंकि यार मेरे पास टच पेन भी नहीं है, और अगर मैं सॉल्यूशन दूंगा तो वीडियो यार एक घंटे से अधिक की हो जाएगी, जो कि आपके लिए काफ़ी टाइम मतलब काफ़ी टाइम वेस्ट होगा, राइट। तो आप इसको खुद से सॉल्व कर लेना, बाकी जो आंसर आपको अभी है आप अभी नीचे जरूर कमेंट करना। देखो पहला क्वेश्चन था, यदि sine two A plus sine two B is equal to sine two C है तो त्रिभुज यानी कि ट्रायंगल कैसा होगा।
तो आप इसको एक बार सॉल्व कर लेना। देखो अगला क्वेश्चन था, किसी श्रृंखला से A one plus A three plus A five plus A six is equal to six है, तो A one plus A two is equal to four है, तो A one plus A two plus A three plus A four, मतलब दोस्तों ये एग्जैक्ट क्वेश्चन नहीं है एग्जाम का, मतलब ये वाला क्वेश्चन एग्जैक्ट नहीं है, ये क्वेश्चन कुछ इसी प्रकार का पूछा गया था जो कि मुझे मतलब समझ में नहीं आया था। तो क्वेश्चन मतलब ऐसा ही सेम था, बस थोड़ा सा मतलब चेंज इसमें हल्का फुल्का, बाकी एग्जैक्ट क्वेश्चन ऐसा ही आया था। और अगला क्वेश्चन है, देखो अगला क्वेश्चन है, यदि यदि log two base ten is equal to point point three zero one zero है तो log log ten base two is equal to क्या होगा। दोस्तों ये काफ़ी आसान क्वेश्चन था और मैंने इसे सॉल्व भी किया था। अब मुझे अभी याद नहीं आ रहा कि मतलब क्वेश्चन का पैटर्न क्या था, आप एक बार इसे देख लेना। देखो अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर फोर है, यदि किसी द्विघात समीकरण के मूल द्विघात समीकरण A x square plus B x plus C is equal to zero के मूलों का व्युत्क्रम हो तो द्विघात समीकरण क्या होगा। यानी कि दोस्तों आपको वो द्विघात समीकरण बताना है जिसके मूल इस द्विघात समीकरण के मूल के व्युत्क्रम है, राइट। यानी कि इसके मान लो ए और बी है तो उसके one upon A one upon B का आपको बताना था। तो काफ़ी आसान क्वेश्चन था। देखो यार आपको पेपर देख के डरना नहीं है, navy एग्जाम में करीब पंद्रह क्वेश्चन आसान आते हैं, ठीक है, पंद्रह क्वेश्चन आसान आते हैं, आप उसे आराम से कर सकते हो। बाकी दस क्वेश्चन थोड़े बेचीदे आते हैं, ठीक, जैसे कि आप देख सकते हो ये वाला क्वेश्चन जो मतलब यहाँ पर दिया हुआ है श्रृंखला का, तो करीब दस क्वेश्चन ऐसे ही थोड़ा सा मतलब अजीब टाइप आते हैं, आप सभी को अच्छे से पता होगा। और करीब पंद्रह क्वेश्चन एयरफोर्स जैसे आते हैं, आप उन्हें आराम से कर सकते हो, ठीक है। तो आपको पेपर देख के डरना नहीं है। देखो अगला क्वेश्चन है, सात पुरुषों और तीन औरतों में पांच पुरुष और तीन, दो औरत से लेकर कितने प्रकार से टीम बन सकती है। देखो काफ़ी आसान क्वेश्चन था ये, तो इसे आप सॉल्व कर सकते हो। देखो अगला क्वेश्चन था बाइनोमियल थ्योरम से x minus two Z square की पावर फाइव के एक्सपेंशन यानी कि के प्रसार में, एक्सपेंशन में एक्स क्यूब जेड की पावर फोर का गुणांक यानी कि कॉफिशिएंट क्या होगा। तो आप इसे एक बार देख लेना, ये क्वेश्चन सेम एग्जाम में आया था। और देखो ये काफ़ी आसान क्वेश्चन था, डिटर्मिनेंट्स था, ये मैट्रिक्स एंड डिटर्मिनेंट, ठीक है, ये, ये डिटर्मिनेंट क्वेश्चन है। इसमें दो रो सेम दी हुई थी और आपको बीच वाली कुछ डिफरेंट थी, बाकी दो रो में सेम मतलब minus six one zero minus six one zero exam में सेम दिया हुआ था। और पूछा था इसकी वैल्यू क्या होगी, तो इसकी वैल्यू सिंपल सा लड्डू हो जाएगी ना, जीरो हो जाएगी। ये एग्जाम में सेम क्वेश्चन आया था, मुझे अच्छे से याद था। देखो अगला क्वेश्चन भी कुछ मैट्रिक्स से था और मैं आपको बता दूं navy का मैट्रिक्स और डिटरमिनेंट फेवरेट टॉपिक है, कम से कम तीन क्वेश्चन ये हर बार बनाते हैं, राइट। तो आपको इन्हें अच्छे से पढ़ लेना। देखो अगला क्वेश्चन था कि zero minus three seven one two one P five two अगर एक अव्युत्क्रमणीय आव्यूह है, अगर एक नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स है तो आपको पी की वैल्यू बतानी है, आपको पी की वैल्यू बतानी है। दोस्तों सिंपल सी बात, इसका आप mod A is equal to zero कर दोगे तो आप यहाँ पर पी की वैल्यू फाइंड कर लोगे, राइट। देखो अगला क्वेश्चन था एक्सपेंशन से, one plus three upon two factorial plus five upon three factorial plus dash dash infinite किसका एक्सपेंशन है। तो इसके ऑप्शंस मुझे याद नहीं है, तो आप एक बार देख लेना ये किसका एक्सपेंशन है। देखो अगला क्वेश्चन काफ़ी आसान था, बिंदु यानी कि point minus three comma five minus two comma three से जाने वाली सरल रेखा यानी कि स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन क्या होगी। देखो कितना आसान क्वेश्चन था, आप इसे बहुत ही आराम से कर सकते हो। देखो अगला क्वेश्चन सर्किल से था, x minus x one x minus x two plus y minus y one plus y into y minus y two is equal to r square. वृत्त का इक्वेशन यानी कि वृत्त का समीकरण हो तो वृत्त का केंद्र क्या होगा, ठीक है, वृत्त का यहाँ पर केंद्र पूछा गया था। तो आप सभी को पता है कि ये व्यास वाला यानी कि डायमीटर वाला इक्वेशन दिया हुआ है, यानी कि अगर कोई सर्कल ऐसे बनता है तो यहाँ पर एक्स वन वाई वन हो जाएगा, राइट, यहाँ पर एक्स टू वाई टू, तो इसका केंद्र इन दोनों का मिड पॉइंट हो जाएगा, यानी कि इसका केंद्र हो जाएगा x one plus y one upon two, x two plus y two upon two, ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा। देखो अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ था, कोई straight line y is equal to four x plus c अति परवलय को कब स्पर्श करेगी। दोस्तों मैं यहाँ पर अति परवलय यानी कि हाइपरबोला का इक्वेशन लिखना भूल गया, यहाँ पर हाइपरबोला का इक्वेशन करीब y square is equal to four x करके ऐसा, मतलब इस टाइप का था, ठीक है। तो ये डायरेक्ट प्रॉपर्टी है, मतलब इसको आप देखते ही टिक कर दोगे एग्जाम में, तो ये काफ़ी आसान क्वेश्चन था, आ, तो आप इसको देख सकते हो, ठीक है। देखो अगला क्वेश्चन लिमिट से काफ़ी आसान क्वेश्चन था, limit x tend to three x cube minus three x plus six upon x square minus nine की वैल्यू क्या होगी। देखो देखो दोस्तों ये भी काफ़ी आसान क्वेश्चन था, आप इसे भी सॉल्व कर सकते हो। देखो अगला क्वेश्चन डोमेन एंड रेंज से था, log five x minus x square plus one की डोमेन क्या थी। तो ये थोड़ा सा आपके लिए लेंदी क्वेश्चन हो सकता है, बाकी दोस्तों ये भी क्वेश्चन आसान है, आप इसको ग्रेटर इक्वल टू जीरो करके आप इसे सॉल्व कर लेना। देखो अगला क्वेश्चन था एक्स कॉस एक्स स्क्वायर का आपको इंटीग्रेशन की समाकलन बताना था, एक्स कॉस एक्स स्क्वायर को आपको इंटीग्रेशन यानी कि समाकलन बताना था, राइट। तो देखो इसमें आप सिंपल सा एक्स को आप टी मान लोगे तो आपका ये आराम से सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। देखो अगर अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन था ई की पावर एक्स माइनस, देखो दोस्तों इसको यार थोड़ा मुझे अभी ध्यान में नहीं आ रहा कि इसको क्या बोलते हैं, इसको कुछ महत्तम गुणांक ऐसे कुछ बोलते हैं, राइट। तो इसका मतलब होता है कि, कि आ, इसकी जो वैल्यू होती है किन्हीं दो पॉइंट के बीच होती है, इसका मतलब ऐसे कुछ मतलब होता है। अगर आपको किसी को अभी अच्छे से क्लियर तो आप प्लीज़ नीचे कमेंट कर दो ताकि मुझे भी हेल्प मिल जाए। तो ये मुझे अच्छे से याद नहीं आ रहा कि मतलब ये क्वेश्चन कैसे सॉल्व होगा। बाकी एग्जाम में बिल्कुल सेम क्वेश्चन आया था और मैंने इसे स्किप कर दिया था। देखो दोस्तों दिखने में काफ़ी आसान लेकिन काफ़ी लेंदी क्वेश्चन, इसमें जो आंसर था वो, वो कुछ मतलब मोड में दिया हुआ था इसके ऑप्शंस, तो मैंने इसे सॉल्व नहीं किया। अब देखो अगला क्वेश्चन थोड़ा सा मज़ेदार और थोड़ा सा अजीब टाइप है। देखो अगला क्वेश्चन प्रोबेबिलिटी से आसान भी है और अजीब भी है। किसी सिक्के को उछालने पर प्रायिकता यानी कि किसी कॉइन को टॉस करने पर प्रोबेबिलिटी कैसी होगी। देखो इसके ऑप्शन भी कुछ इस टाइप के थे, निश्चित, अनिश्चित, यादृच्छिक यानी कि रैंडम, और भी एक ऑप्शन दिया हुआ था मतलब कि। तो ये क्वेश्चन देखो थोड़ा सा मुझे कंफ्यूजन कि इसका राइट आंसर क्या होगा। हो सकता है कि इसका जो राइट आंसर वाला मैंने ऑप्शन लिखा ही ना हो, तो इसका जो भी राइट आंसर हो आप नीचे ज़रूर कमेंट करना, ठीक है दोस्तों।
देखो अगला क्वेश्चन सेट से था, काफ़ी आसान क्वेश्चन था सेट से। अगर a is equal to one two four five six eight nine, b is equal to seven eight nine twelve है, तो b minus a is equal to क्या होगा। तो देखो कितना आसान क्वेश्चन था, आप इसे बहुत ही आराम से सॉल्व कर सकते हो। अगर अगले क्वेश्चन की बात करें तो ये क्वेश्चन भी थोड़ा अजीब टाइप था। जैसे मैं बोल चुका हूँ आपसे कि नेवी के एग्जाम में कम से कम चार से पाँच क्वेश्चन तैयार ऐसे आएंगे, मतलब आपने उस टाइप क्वेश्चन कभी देखे नहीं होंगे, राइट। तो ये क्वेश्चन देखो कुछ उसी टाइप का था कि, कि किसी बहुपद का लघु रूप सरल हो जाएगा जब धनावेश को क्या कर देंगे, राइट, जब धनावेश को डैश क्या कर देंगे। बहुपद को लघु सरल रूप, मतलब लघु रूप सरल हो जाएगा जब धनावेश यानी कि पॉजिटिव को क्या कर देंगे। तो देखो इसके ऑप्शन थे, पॉजिटिव था, निगेटिव था, उदासीन था, नन ऑफ this था। तो यार इसको मतलब ये क्वेश्चन मैं अभी तक भी समझ नहीं पाया कि मतलब यार ये क्वेश्चन कहना क्या चाह रहा है। तो आप इसको एक बार देख लेना कि क्वेश्चन क्या बोल रहा है। देखो अगला क्वेश्चन था, ये भी क्वेश्चन फंक्शन से, फंक्शन से काफ़ी आसान क्वेश्चन था। एफ एक्स क्यूब, ठीक है दोस्तों, ये एक्स की पावर थ्री यानी कि एक्स क्यूब है, ठीक है। F x cube is equal to x की पावर फाइव है, तो f dash eight is equal to क्या होगा, यानी कि एफ डैश यानी कि एफ का differentiation eight is equal to क्या होगा। तो आप इसे एक बार सॉल्व करना, काफ़ी आसान क्वेश्चन ये वाला भी है। बाकी इसके अलावा मुझे तीन चार क्वेश्चंस याद नहीं थे। मानक विचलन से एक क्वेश्चन काफ़ी मतलब आया था जो कि थोड़ा सा डिफिकल्ट टाइप था। बाकी वेक्टर से एक हार्ड क्वेश्चन आया था और d y by d x से भी एक हार्ड क्वेश्चन आया था। बाकी एक क्वेश्चन मुझे याद नहीं थे, मतलब कि बाकी एक क्वेश्चन क्या पूछा गया था। तो दोस्तों ये रहे करीब ट्वेंटी प्लस क्वेश्चंस मैथ्स के। अब चलिए हम बात करते हैं इंग्लिश के, ठीक है, कि नहीं चलो पहले हम बात करते हैं साइंस की। तो देखो साइंस के करीब ग्यारह क्वेश्चन मैंने लिख रखे हैं और बहुत ही मज़ेदार क्वेश्चंस हैं। जैसा कि आप सभी को पता है कि नेवी में फिजिक्स नहीं बल्कि साइंस आती है, तो साइंस में कंप्यूटर साइंस भी आता है, केमिस्ट्री भी आता है, बायोलॉजी भी आता है और फिजिक्स भी आता है, ठीक है। और यार फिजिक्स क्वेश्चंस लगभग जनरल साइंस वाले ही आते हैं, चार पाँच क्वेश्चन आते हैं कंसेप्ट वाले एयरफोर्स टाइप के, बाकी सारे क्वेश्चन जनरल साइंस के आते हैं, तो आप उन्हें बहुत आराम से कर लोगे। देखो पहला क्वेश्चन था, केवल निर्देश के आधार पर कंप्यूटर कौन सी भाषा यानी कि लैंग्वेज समझता है। तो इसमें एक बाइनरी लैंग्वेज भी ऑप्शन था और भी दो ऑप्शन थे, तो इसका राइट आंसर होगा असेंबली लैंग्वेज, ठीक है, इसका राइट आंसर होगा असेंबली लैंग्वेज। बाकी इसमें दो और ऑप्शन, तीन और ऑप्शन थे, एक बाइनरी था और भी दो ऑप्शन थे, मुझे याद नहीं अच्छे से अभी। देखो अगला क्वेश्चन थोड़ा सा मज़ेदार और थोड़ा सा कंफ्यूजेबल है, मैं इसमें अब तक कंफ्यूज हुआ कि इसका राइट आंसर क्या होगा। देखो विद्युत चुम्बकीय तरंगे, इसके बाद डैश था और पूछा गया था कि मतलब चार ऑप्शन दिए थे कि अनुदैर्ध्य तरंग है, अपने साथ ऊर्जा ले जाती है, अपने साथ ऊर्जा नहीं ले जाती है, अपने साथ ऊर्जा ले जा सकती है। तो दोस्तों मुझे इसमें ऑप्शन डी करेक्ट लगता है, बाकी आप कॉमेंट करो कि इसमें ऑप्शन बी करेक्ट है या ऑप्शन डी करेक्ट है, ठीक है। और आप सभी को शायद पता होगा जिसने भी नेवी का एग्जाम दिया है कि नेवी के देखो यार ये फेवरेट क्वेश्चन होते हैं। नेवी इस तरह क्वेश्चन साइंस में बहुत बनाता है कि मतलब आपको दे देगा और उसमें आपको अच्छा खासा कंफ्यूजन क्रिएट कर देगा ना कि मतलब इसमें कौन सा ऑप्शन राइट होगा। तो आप देख सकते हो इसमें बी और डी में अच्छा खासा कंफ्यूजन है। और यार देखो ये क्वेश्चन मुझे बहुत ही अच्छे से याद था क्योंकि यार इस क्वेश्चन में मैंने करीब एक या दो मिनट दे दिए थे, क्योंकि यार क्वेश्चन मतलब बहुत कंफ्यूज किया था मेरे को। तो आप बताओ इसको कौन सा आंसर राइट होगा, ऑप्शन ए बी या डी, और मेरे हिसाब से इसका आंसर डी होगा। बाकी आप बताओ आपके हिसाब से कौन सा होगा।
देखो अगला क्वेश्चन था, विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में कौन बदलता है? तो इसका सिंपल सा आंसर होगा एसी मोटर, ठीक है। यहाँ पर एक और ऑप्शन था, यानी कि कुछ और था, मुझे याद नहीं आ रहा अभी कि मतलब डीसी मोटर वगैरह, तो बाकी इसका राइट आंसर एसी मोटर होगा, ठीक है। बाकी सेम क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया था। देखो अगला क्वेश्चन था बायोलॉजी से, या ये केमिस्ट्री क्वेश्चन है, मुझे नहीं पता ये क्या है, बायोलॉजी केमिस्ट्री है। रोटी नींबू डैश डैश में क्या होता है, यानी कि रोटी नींबू था और इसके अलावा दो और चीज़ों के नाम दिए गए थे और पूछा गया था कि इनमें क्या पाया जाता है, प्रोटीन होता है, वसा होता है, कैल्शियम होता है, क्या होता है। तो इसका राइट आंसर था कैल्शियम, ठीक है। इसका राइट आंसर होगा कैल्शियम, यानी रोटी नींबू और भी जो चीज़ें हैं उनमें कैल्शियम पाया जाता है। अगर अगले क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन नंबर फाइव है, किसी छड़ की विशिष्ट ऊष्मा निर्भर करती है। तो ये बहुत ही आसान क्वेश्चन, इसमें और भी ऑप्शन थे, यानी कि छड़ की लंबाई पर, छड़ की चौड़ाई पर, मतलब ऐसे ही ऑप्शन थे। तो इसका राइट आंसर होगा छड़ के पदार्थ पर, यानी कि सब्सटेंस के नेचर पर, राइट, पदार्थ के नेचर पर। तो इसका राइट आंसर होगा छड़ के पदार्थ पर। अगर अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर सिक्स था, यदि पृथ्वी का द्रव्यमान नियत रखकर यानी कि कांस्टेंट रखकर त्रिज्या यानी कि रेडियस हाफ यानी कि आधी कर दी जाए तो दिन का समय क्या होगा? तो इसका आंसर होगा छः घंटे। आप इसको सॉल्व कर लेना, ये क्वेश्चन थोड़ा सा अच्छा है, थोड़ा सा मतलब ये क्वेश्चन टाइम टेकिंग, तो थोड़ा सा आप सॉल्व कर लेना, ठीक है। तो काफ़ी अच्छा क्वेश्चन ही वाला है। देखो अगला क्वेश्चन काफ़ी आसान था, न्यूटन इंटू मीटर किसके बराबर है? न्यूटन इंटू मीटर किसके बराबर है? इसके ऑप्शन हैं वोल्ट है, जूल है, केल्विन है, नन ऑफ दिस है। तो आपको सभी को शायद पता होगा कि W is equal to F S होता है, यानी कि work is equal to force into displacement होता है। तो इसका सिंपल सा आंसर जूल होगा, राइट, क्योंकि ये फोर्स हो गया, ये डिस्प्लेसमेंट हो गया, तो इसका आंसर होगा joule, W is equal to F S. अगर अगले क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन नंबर एट था, किसी परिपथ में बल्ब लगा है तो बल्ब के फ्यूज होने की क्षमता किस पे निर्भर करती है? दोस्तों ये क्वेश्चन असल में एग्जैक्ट क्वेश्चन नहीं है, एग्जाम में क्वेश्चन कुछ इसी टाइप का पूछा गया था बल्ब के फ्यूज होने वगैरह पर, तो मुझे क्वेश्चन अच्छे से याद नहीं था कि क्वेश्चन पूछा क्या गया था, राइट, क्योंकि आपको जो क्वेश्चन नहीं आते हैं वो क्वेश्चन आपको याद भी नहीं रहते हैं। तो यार ये क्वेश्चन थोड़ा आप देख लेना कि मतलब क्वेश्चन क्या था। किसी परिपथ में बल्ब लगा है तो बल्ब के फ्यूज होने की क्षमता, मतलब दोस्तों क्वेश्चन ऐसा ही कुछ पूछा गया था, बल्कि ये एग्जैक्ट क्वेश्चन नहीं, बस दिक्कत ये बाकी क्वेश्चन ऐसा ही कुछ पूछा गया था, तो आप कंफ्यूज मत होना कि यार कि मैं आपको क्या प्रोवाइड करवा रहा हूँ। और देखो अगला क्वेश्चन है, वेग को दोगुना करने पर तरंग दैर्ध्य होगी। मतलब दोस्तों इसमें इसमें ऑप्शन था कि वेग यानी कि वेलोसिटी को डबल करने पर आ, तरंग दैर्ध्य क्या होगी, तो इसमें ऑप्शन था दो गुना, चार गुना, आधी हो जाएगी, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, यानी कि अपरिवर्तित रहेगी। तो दोस्तों आप सभी को शायद फार्मूला पता है, B is equal to N lambda होता है, राइट, लेकिन वी और लेमडा में कोई रिलेशन नहीं होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा अपरिवर्तित, यानी कि कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो इसको काफ़ी लोगों ने शायद उस टाइम गलत कर दिया होगा, क्योंकि यार मतलब उस टाइम सबको इतने कंसेप्ट क्लियर नहीं थे। अगर अगला क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन नंबर टेन केमिस्ट्री का क्वेश्चन था और ये क्वेश्चन काफ़ी मतलब अच्छा था। देखो क्वेश्चन क्या था कि निम्न में से कौन सा गुण धातु का गुण नहीं है, ठीक है दोस्तों इसमें चार ऑप्शन थे और जैसा कि मैंने आपको बताया कि केमिस्ट्री बायोलॉजी में मतलब बहुत वीक हूँ, तो दोस्तों इसमें तीन और ऑप्शन थे जो कि मुझे याद नहीं है।
इसमें right option option number A था कि धातु हमेशा निगेटिव होती है, यानी कि धातु पर हमेशा निगेटिव चार्ज होते हैं, जो कि मुझे गलत लगता है, क्योंकि यार धातु पर पॉजिटिव चार्ज भी होता है, निगेटिव चार्ज भी होता है और उदासीन भी होता है, राइट। तो इसमें मुझे ऑप्शन ए ही करेक्ट लगता है और इसलिए मैंने इस क्वेश्चन को लिखा है, क्योंकि यार इसका मेरे पास आंसर था इसलिए मैंने इसे लिखा है। अगर मेरे पास आंसर ना होता तो मैं ये क्वेश्चन ना लिखता, क्योंकि यार देखो क्वेश्चन क्या है कि निम्न में से कौन सा धातु का गुण नहीं है, यानी कि क्वेश्चन डिपेंड है पूरी तरह से ऑप्शन पर, राइट। तो इसीलिए मैंने इस क्वेश्चन को लिखा है क्योंकि मेरे पास इसका राइट आंसर था। और दोस्तों एग्जाम में बिल्कुल सेम ऑप्शन पूछा गया था कि धातु निगेटिव होती है। देखो अगला क्वेश्चन यानी कि साइंस का लास्ट क्वेश्चन मेरे पास था कि पॉइंट टू नाइन में सार्थक अंकों की संख्या क्या होगी। तो सिंपल सा है, इसमें दो अंक हो गए, राइट। अगर कुछ मेरे गलत बता दूं तो आप नीचे कमेंट कर सकते हो कि मैंने गलत बता दिया। तो पॉइंट टू नाइन में सार्थक अंकों की संख्या दो होगी। और दोस्तों इसके अलावा भी करीब मुझे पाँच छः क्वेश्चंस और याद थे जो कि मतलब इनकम्प्लीट थे, यानी कि जैसे मैंने आपको बताया ये वाला क्वेश्चन या ये वाला क्वेश्चन, कुछ इस टाइप के मतलब क्वेश्चंस हो जाते, तो मुझे लगा यार कि वो क्वेश्चंस मुझे आपको प्रोवाइड नहीं करवाना चाहिए ताकि यार आपको मतलब कोई भी कंफ्यूजन ना हो, क्योंकि यार देखो इनकम्प्लीट क्वेश्चन से थोड़ा कंफ्यूजन आपकी बढ़ेगी। तो यार मैं चाहता हूँ आपको सिर्फ और सिर्फ मैं ऑथेंटिक कंटेंट ही प्रोवाइड करवाऊँ, राइट। इसलिए मैंने उन पाँच छः क्वेश्चंस को निकाल दिया, मतलब मैंने लिख रखे हैं लेकिन यार मैंने उन्हें निकाल दिया वीडियो से, क्योंकि मैं यार आपको सिर्फ और सिर्फ मतलब वही क्वेश्चन प्रोवाइड करवाना चाह रहा हूँ जो क्वेश्चन कंप्लीट थे। इसके अलावा अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप इसकी पीडीएफ मेरे टेलीग्राम पे मिल जाएगी। अगर पासवर्ड मांगे तो पासवर्ड आप डाल देना eight seven five six six eight, ठीक है। फिर से मैं एक बार बोल दे रहा हूँ, आपको इसकी पीडीएफ मेरे टेलीग्राम पे मिल जाएगी, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। अगर वहाँ पे पासवर्ड मांगता है तो आप पासवर्ड डाल देना eight seven five six six eight, eight seven five six six eight, okay. तो दोस्तों चलिए अब बात करते हैं इंग्लिश की लास्ट सेक्शन। फिलहाल एग्जाम में इंग्लिश सबसे पहले आता है, उसके बाद साइंस आता है, फिर मैथ्स आता है, फिर जीके आता है, लेकिन हमने उल्टा किया है, पहले जीके किया और लास्ट में इंग्लिश कर रहे हैं। तो देखो एग्जाम में शिफ्ट का सिनोनिम, सॉरी एग्जाम में शिफ्ट का एंटोनिम पूछा गया था, तो सिंपल सा है, शिफ्ट का एंटोनिम होता है मूव, यानी कि शिफ्ट का एंटोनिम होता है। आ, दोस्तों I think मैंने थोड़ा सा गलत लिख दिया, शिफ्ट का सिनोनिम मूव होगा, राइट, शिफ्ट का सिनोनिम मूव होगा, राइट। तो एग्जाम में शिफ्ट का सिनोनिम पूछा गया था, यहाँ पर एंटोनिम मैंने गलत लिखा है। एग्जाम में शिफ्ट का सिनोनिम पूछा गया था और शिफ्ट का सिनोनिम होता है मूव, राइट। यहाँ पर सिनोनिम कर लो आप, थोड़ी सी मेरे से गलती हो गई, शिफ्ट का सिनोनिम मूव होगा। देखो अगला क्वेश्चन भी सिनोनिम सही था, ग्लसी का सिनोनिम पूछा गया था और यार ये वर्ड थोड़ा सा मेरे को सही नहीं लग रहा, आप देख लेना। बाकी एग्जाम में सेम सेम वर्ड आया हुआ था और मैं काफ़ी इसमें कंफ्यूज था, तो इसका सिनोनिम डल होगा। मैंने शायद गूगल किया था, कैसे लिखा मुझे याद नहीं आ रहा, लेकिन इसका आंसर डल होगा, ऑप्शन में डल था। और दोस्तों इसके अलावा एक और सिनोनिम, इसके अलावा एक एंटोनिम एग्जाम में पूछा गया था जो कि मुझे याद नहीं था, इसलिए मैंने उसे नहीं लिखा। एग्जाम में कुल मिलाकर दो सिनोनिम और एक एंटोनिम पूछा गया था, तो मैंने यहाँ पर सिर्फ दो सिनोनिम लिखे हैं, एंटोनिम मैंने मिस कर दिया, राइट। तो ये पहला सिनोनिम एंटोनिम नहीं है। देखो अगला क्वेश्चन एडियम से है।
A snake in the grass, देखो काफ़ी आसान इडियम पूछा गया था, a snake in the grass का मतलब क्या होता है। तो सिंपल से यार a hidden danger, right, an unrecognisable danger बोलो या आ हिडन डेंजर बोलो या आप कुछ बोलो, राइट। तो इसका आंसर ये होगा आ हिडन डेंजर। एग्जाम में ऑप्शन था एन अनरिकॉग्नाइजेबल डेंजर, हाँ एग्जाम में वो ऑप्शन था an unrecognisable danger, a hidden danger exam में ऑप्शन नहीं था, मैंने इसे अपने से लिख दिया, बाकी एग्जाम में ऑप्शन था एन अनरिकॉग्नाइजेबल डेंजर। देखो अगला क्वेश्चन भी ईडियम से ही था दोस्तों। अगर आपके किसी दोस्त ने एग्जाम दिया 3 फरवरी को morning shift में, तो आप उसे ये वीडियो दिखा देना यार, वो बता देगा हाँ यार यही सारे क्वेश्चन पूछे गए थे। देखो क्वेश्चन था एंड इन स्मोक, तो इसका आंसर होगा कम टू नथिंग या कम टू फेलियर, ठीक है। एंड इन स्मोक का मतलब होता, होता है कम टू नथिंग या कम टू फेलियर, दोनों इसका आंसर राइट होता है, ठीक है। तो एग्जाम में दोनों ऑप्शन था कम टू फेलियर और कोष्टक में लिखा हुआ था नथिंग, ठीक है, क्वेश्चन, कोष्टक में लिखा हुआ था नथिंग। तो इसका राइट आंसर आप देख सकते हो कि कम टू फेलियर होगा। और देखो अगला क्वेश्चन वॉइस से है। जैसा कि आप सभी को पता है कि नेवी के एग्जाम में दो नरेशन आता है, दो वॉइस आता है, राइट। तो मुझे नरेशन दोनों, मतलब मुझे नरेशन दोनों याद नहीं थे और मुझे वॉइस सिर्फ एक ही याद थी। तो देखो मैंने लिख रखा है I was kept waiting by Meena, voice बताना कि मतलब इसका क्या होगा। तो सिंपल सा दिख रहा है ये ये सेंटेंस पैसिव वॉइस में, इसको आपको एक्टिव में बदलना है। तो यार मेरे हिसाब से इसका आंसर होगा Meena kept me waiting, right. आपके हिसाब से क्या होगा आप नीचे कॉमेंट कर सकते हो। बाकी देखो अगला कोई आगे दो क्वेश्चन नरेशन से थे जो कि काफ़ी आसान थे, लेकिन मुझे क्वेश्चंस याद नहीं थे इसलिए मैंने नहीं लिखे। मतलब दोस्तों क्वेश्चन याद थे लेकिन यार इनकम्प्लीट थे, इसलिए मैंने उन्हें नहीं लिखा है, क्योंकि यार ताकि आपको मतलब कन्फ्यूजन क्रिएट ना हो। बाकी देखो ये क्वेश्चन मैंने इनकम्प्लीट लिखा है, लेकिन दोस्तों इसमें एक रीज़न है। देखो क्वेश्चन क्या था, मिलियंस ऑफ ज्यूस करके आगे कुछ सेंटेंस बड़ा सा दिया हुआ था, राइट। और इसमें एक एरर पूछा हुआ था और ये मेरे शिफ्ट में इकलौता एरर था, यानी कि इकलौता एरर था, इसके अलावा मेरे पेपर में कोई एरर नहीं आया हुआ था। तो पूछा गया था मिलियंस ऑफ ज्यूस करके आगे सेंटेंस था, इसमें पूछा गया था एरर। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि कोई जाति होती है लाइक हिंदू, मुस्लिम, सिख, है ना, उन सभी के आगे द यूज़ किया जाता है। तो मुझे लगता है कि यहाँ पर इसमें ऑप्शन ए इतना इतना दिया हुआ था, तो मुझे लगता है यार देखो इसमें मिलियंस ऑफ दी होगा, ठीक है, मिलियंस ऑफ दी होगा, क्योंकि यार देखो ज्यूस एक जाति है ना, ज्यूस एक जाति है, तो मुझे लगता है यहाँ पर दा होगा, इसलिए मैंने इस, यहाँ पर इसे लिखा है, क्योंकि यार मुझे लगता था कि इसके ऑप्शन ए में ही एरर है। बाकी आ, आप बता सकते हो कि अगर मैंने कुछ गलत बोल दिया है तो। देखो अगला क्वेश्चन था डिग्री से, यानी कि एडजेक्टिव से, ये भी काफ़ी आसान क्वेश्चन था। Generally dash hotels are dash than cheap hotels, यानी कि आप इसमें ऑप्शन थे more, more expensive, more comfortable, less expensive, less comfortable, मतलब ऐसे ही ऑप्शन थे, काफ़ी आसान ऑप्शन थे। मैंने शायद गलती से यहाँ पर ऑप्शंस लिखे नहीं, बाकी मेरे पास ऑप्शन मेरी कॉपी में लिख रखे मैंने, बस यहाँ मैं लिखना भूल गया। तो देखो दोस्तों इसमें क्या राइट आंसर होगा, देखो जनरली यहाँ पर हो जाएगा मोर एक्सपेंसिव, ठीक है, more expensive hotels are more comfortable, ठीक है, generally more expensive hotels are more comfortable than cheap hotels, ठीक है। यहाँ पर शायद थोड़ा सा सेंटेंस में एरर है, आप इसे देख लेना। बाकी एग्जाम में ये सेम क्वेश्चन पूछा गया था, generally more expensive hotels are more comfortable, दोनों मतलब यार दोस्तों एग्जाम में दोनों मतलब आ, आ, फिलर दिया हुआ था, यानी कि ए करके दिया हुआ था, ऐसे कॉमा करके, फिर बी करके दिया हुआ था, दो सेंटेंस कॉमा करके, तो फिल करना था।
अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन था she go to doctor dash told her I small rest. तो दोस्तों ये क्वेश्चन प्रोनाउन से है और आप में से जिसने भी मेरी वीडियो देखी है इंटरव्यू वाले, देखो मैं इसमें साफ साफ बताया था, मतलब कि जो मेरी जर्नी एयरफोर्स वाली है, देखो उसमें मैंने बताया था कि मैंने अपना एक यूट्यूब स्टार्ट किया था और दोस्तों मैंने ये क्वेश्चन उस चैनल पर करवाया भी था, उस चैनल का नाम था एग्जाम क्रैकर अकेडमी। अगर आप में से किसी ने देखा होगा तो प्लीज़ यार कमेंट करना, फिलहाल मैंने उसे डिलीट कर दिया है। तो देखो ये क्वेश्चन मैंने उस चैनल पर करवाया हुआ था। देखो यहाँ पर सिंपली होगा हु, ठीक है, यहाँ पर सिंपली होगा हु। बाकी एग्जाम में ऑप्शन थे बिच था, हुम था, हुज था। इसको काफ़ी लोगों ने गलत किया होगा, लेकिन इसका राइट आंसर हु होगा, ठीक है दोस्तों। चलिए आगे बढ़, देखो अगला क्वेश्चन थोड़ा सा यार ये क्वेश्चन मुझे यह समझ नहीं आ रहा कि मतलब क्वेश्चन क्या था। ये क्वेश्चन शायद पूछा गया था, इसका आपको नरेशन बताना था, यानी कि ये मतलब डायरेक्ट इनडायरेक्ट फॉर्म में आपको इसका डायरेक्ट फॉर्म बताना था। तो देखो क्वेश्चन था teachers and parents are unhappily that their childrens are failed. तो दोस्तों इसके ऑप्शंस मेरे पास नहीं है, बाकी एग्जाम में सेम क्वेश्चन पूछा गया था। अगर अगला क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन फिलर से था, काफ़ी आसान क्वेश्चन था, आर्टिकल पूछा गया था Kapil Dev dash the sorry Kapil Dev dash world cup in 1983। दोस्तों यहाँ पर सेंटेंस आगे थोड़ा सा कुछ और था, यानी कि इंडिया वन, इंडिया वन मतलब ऐसे कुछ था, यानी कि मतलब दोस्तों यहाँ सेंटेंस मतलब ये सेम था, बाकी इसके आगे थोड़ा सा कुछ मिसिंग हो रहा है, तो यार हमें उससे क्या मतलब, राइट, हमें यार मतलब मतलब है ना आपने फिलर से। तो यहाँ पर यार आप सभी को पता है कि कोई भी ट्रॉफी होती है उसके आगे दा आता है, चाहे कोई मतलब क्रिकेट की ट्रॉफी हो, चाहे कोई हॉकी की ट्रॉफी हो, सभी की ट्रॉफी के नाम के आगे दा आता है, ठीक है। तो यहाँ पर दा होगा, यहाँ पर दा होगा, ठीक है। बाकी एग्जाम में option A and the none of this थे, तो यहाँ पर राइट आंसर होगा the. Kapil Dev win the world cup in 1983 with मतलब ऐसे कुछ था टीम इंडिया करके, तो इसका राइट आंसर दा होगा। देखो दोस्तों अगला क्वेश्चन बिल्कुल सेम एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ था, open the door comma it is dash. तो दोस्तों इस क्वेश्चन में काफ़ी लोग कंफ्यूज थे और इसे मैंने भी गलत कर दिया था। यहाँ पर देखो आई, मी और मतलब शी करके कुछ और भी ऑप्शन थे, मुझे याद नहीं बाकी ऑप्शंस। तो देखो यार इसमें काफ़ी अच्छा खासा कन्फ्यूजन बन रहा, लेकिन यहाँ पर आई होगा, ठीक है, यहाँ पर आई होगा। मेरे हिसाब से आप में से काफ़ी लोग के मन में आ रहा होगा यहाँ पर मी होगा, लेकिन दोस्तों यहाँ पर मी नहीं होगा, यहाँ पर आई होगा, ठीक है। ये क्वेश्चन भी प्रोनाउन का था, आप इसे एक बार क्लियर कर लेना। यहाँ पर आई होगा और मैंने एग्जाम में मी टिक किया था जो कि गलत था, ठीक है। मैं घर आने के बाद डिस्कस कर रहा था कई मतलब कुछ लोगों के साथ, तब मुझे मालूम हुआ यार कि इसमें आ, मी होगा, आई नहीं हो, सॉरी इसमें मी होगा, सॉरी इसमें आई होगा, मी नहीं होगा। मैं, मैं क्या बोल रहा हूँ। देखो दोस्तों इसके बाद अगला क्वेश्चन था वन वर्ड से, a small group of houses in a village, a small group of houses in a village. और ये क्वेश्चन भी मैंने एग्जाम में गलत कर दिया था। देखो यार इसका राइट आंसर होगा हैमलेट, ठीक है, इसका राइट आंसर होगा हैमलेट, लेकिन यार मेरा ध्यान हैमलेट पे गया ही नहीं, क्योंकि मैंने इसको कभी मतलब पढ़ा ही नहीं था, तो मेरे ध्यान में मतलब मुझे लगा ये, ये मतलब ऑप्शन हो गए नहीं। अब बाकी ऑप्शन देखो आप क्या थे, देखो मोहल्ला, टाउन, स्टेट, ये सारे ऑप्शन मुझे अच्छे खासे कन्फ्यूज़ कर रहे थे। दोस्तों मोहल्ला जो ऑप्शन था ये काफ़ी अच्छा खासा कन्फ्यूज़ कर रहा था और मुझे इसके चारों ऑप्शन इसीलिए याद है क्योंकि यार इसके जो चारों ऑप्शन थे काफ़ी अच्छे खासे कंफ्यूजेबल थे। देखो साइंस का जो क्वेश्चन था यानी कि विद्युत चुंबकीय तरंगे वाला, वो भी कंफ्यूज कर रहा था, तो मुझे उसके भी ऑप्शन याद थे और इसके भी ऑप्शन याद क्योंकि यार ये भी मुझे कंफ्यूज कर रहा था। तो देखो इसका मोहल्ला मुझे बहुत कंफ्यूज कर रहा था और मैंने शायद इसमें टाउन टिक किया था। बाकी इसका राइट आंसर होगा हेमलेट।
और इसके दोस्तों हाँ, इसके अलावा करीब पाँच क्वेश्चंस आए थे आपके पैसेज से, और पैसेज क्वेश्चंस काफ़ी आसान थे। यानी कि आपके अगर एयरफोर्स की बात की जाए तो एयरफोर्स के मुकाबले नेवी का पैसेज काफ़ी लेंदी होता है, लेकिन आसान होता है। मैं एक सेपरेट वीडियो मतलब बना दूंगा कि दोनों के मतलब डिफरेंस क्या होता है दोनों के पैसेज में, आपको समझ में आ जाएगा कि मतलब किसका पैसेज आसान होता है, किसका पैसेज कठिन होता है, ठीक है। बाकी यार नेवी का पैसेज मतलब काफ़ी लंबा होता है देखने में, लेकिन यहाँ पर इनका पैसेज काफ़ी आसान होता है। एयरफोर्स में क्या होता है कि आपको सेंटेंस को समझना पड़ता है, मतलब पैसेज को समझना पड़ता है, फिर क्वेश्चन को समझना पड़ता है, फिर आपके आंसर करते हो। लेकिन इसमें क्या होता है, आपने क्वेश्चन पढ़ा, आपने पैसेज पढ़ा, आपको डायरेक्ट आंसर मिल जाएगा। तो पांच क्वेश्चन आसान थे, मतलब आसान आसान थे पैसेज से। बाकी दोस्तों इसके अलावा तीन चार क्वेश्चन मुझे याद नहीं है, मतलब करीब नौ फिलर आए हुए थे मेरे एग्जाम में, करीब एक एरर आया हुआ था इंग्लिश में, करीब पाँच पैसेज थे और करीब दो नरेशन वाइज, दो एक्टिव पैसिव, करीब तीन वोकैब से क्वेश्चन था और दो क्वेश्चन ईडियम फ्रेज से थे और एक क्वेश्चन वन वर्ड से था, और इसके अलावा भी कुछ क्वेश्चन थे। तो दोस्तों ये रहा मतलब नेवी का पेपर तीन फरवरी morning shift का। I hope आप सभी को पसंद आया होगा। यार पसंद आया हो तो लाइक और शेयर करना मत भूलना, क्योंकि यार वीडियो बनाने में काफ़ी मेहनत लगी है। बाकी जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। और अगर आपके किसी दोस्त ने एग्ज़ाम दिया है तीन फरवरी को तो आप उसे दिखा देना ये वाला पेपर, आपको वो बता देगा हाँ सारे क्वेश्चन यही आए थे। बाकी आप मेरा टेलीग्राम ज्वाइन कर लो, वहाँ पर आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। पासवर्ड अगर मांगता है तो आप डाल देना eight six eight seven five six eight seven five six six eight, ठीक है, eight seven five six six eight. तो ठीक है दोस्तों, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।